सिर्फ कुछ दिनों के लिए सर्दी में इस तरह से चाय बना के पी लेंगे तो आपकी सारी सुस्ती, थकान, कमजोरी मिनटों में गायब हो जाएगी और बीमारियां आपके पास आने से भी डरेगी, क्योंकि ये कोई सीधी सादी आम सी चाय नहीं है, बल्कि ये सौ फायदों वाली चाय है जो कि शरीर की इम्यूनिटी और Energy दोनों ही बढ़ाएगी। और इसे बनाने के मैं आपको एक नहीं बल्कि दो तरीके बताऊंगी। तो सुबह सुबह चाय की ये एक गर्म प्याली आपका पूरा दिन बना देगी, क्योंकि ये इतनी Tasty है कि इसकी एक चुस्की लेते ही मज़ा आ जाएगा। तो जिन्हें चाय की लत लगी हुई है उनके तो मज़े सौ गुना बढ़ जाएंगे। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे ये सौ फायदों वाली स्पेशल चाय। तो फिर चलिए जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम पतीले में पानी डालकर गर्म करेंगे। आपको जितने कप चाय बनानी है उसका आधा आपको पानी गर्म होने के लिए रखना है। मैं चार कप चाय बना रही हूँ, इसलिए मैंने ये दो कप पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। अब इसमें हम एक एक करके वो चीज़ें डालेंगे जो कि हमारी चाय के स्वाद और सेहत दोनों को बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए मैं ले रही हूँ ये एक चम्मच भर के सौंफ। सौंफ में एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होते हैं जो कि हार्ट को हेल्दी रखते हैं और इसमें विटामिन ए और सी होता है जो कि आंखों की रोशनी के लिए काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। ब्लड प्रेशर को भी ये कंट्रोल में करते हैं और खून को साफ करने का भी ये काम करती है। सौंफ के साथ साथ हम लेंगे दो छोटी वाली हरी इलायची। हरी इलायची का स्वाद और फ्लेवर तो बहुत कमाल का होता ही है, इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा कमाल के होते हैं। ये हाई बीपी और हाई शुगर लेवल को भी कंट्रोल में कर सकती है और इसमें मिनरल्स पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो कि शरीर को कई सारी बीमारियों से बचाती हैं। इसके बाद हम लेंगे तीन लौंग। ये लौंग आपको इस तरह से फूल वाले लेने हैं, तभी आपको इसके ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। लौंग दिल,दिमाग, लीवर सबके लिए अच्छे होते हैं और ये आपको सर्दी, खांसी, जुकाम से भी बचाते हैं और एक नेचुरल मेडिसिन की तरह ये काम करते हैं। इसके बाद देखिए ये मैंने एक बड़ी वाली काली इलायची ली है। ये पेट के लिए, जुकाम खांसी से लड़ने के लिए, गले के लिए बहुत अच्छी रहती है। इससे हमारे शरीर में काफ़ी ज़्यादा बीमारियों से लड़ने की ताकत बढ़ जाती है क्योंकि ये वायरल इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करते हैं। हार्ट डिसीज़ में भी ये अच्छी होती है और स्किन के लिए भी ये काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा खोल कर इसमें डालेंगे ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर रिलीज़ होगा। फिर हम लेंगे ये पाँच से छः काली मिर्च के दाने। काली मिर्च के दाने एक तो आंखों के लिए बहुत अच्छे रहते हैं। अगर आपके पास सफ़ेद मिर्च के दाने हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। ये एक नेचुरल मेडिसिन की तरह काम करती है।
और इसके बाद हम लेंगे एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा। ये देखिए, ये भी एक बहुत अच्छी नेचुरल मेडिसिन है। अगर कभी भी गला ख़राब हो, खांसी चल रही हो तो डॉक्टर की दवाई लेने से पहले आप थोड़ी सी काली मिर्च और दालचीनी का पाउडर शहद के साथ ले लेंगे तो नेचुरल तरीके से आपकी खांसी ठीक हो जाएगी, क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है और ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। फिर आप देखिए, ये मैंने लिए हैं दो छोटे-छोटे तेज़पत्ते। अगर बड़ा तेज़पत्ता है तो उसको हम आधा इस्तेमाल करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि ये चाय बन रही है या कोई सब्जी बन रही है, लेकिन ये सौ फ़ायदों वाली चाय बन रही है। इसलिए हम इसमें एक एक करके वो चीज़ें डाल रहे हैं जो कि हमारे किचन में तो रखी होती है, लेकिन हमें उसे इस्तेमाल करने का सही तरीका पता नहीं होता है। तो तेज़ पत्ते को हम थोड़ा सा हाथों से क्रश करके डालेंगे ताकि इसके जो नेचुरल ऑयल्स है वो अच्छे से रिलीज़ हो पाएंगे। इसके बाद मैं ले रही हूँ ये वन फोर्थ टीस्पून मुलेठी का पाउडर, यानी कि Liquorice Powder, जो कि गले के लिए काफ़ी अच्छी आयुर्वेदिक दवाई की तरह काम करती है, इम्यूनिटी को बूस्ट करती है और शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो इसकी जगह पर आप क्या इस्तेमाल करेंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगी। फिलहाल आप देखिए, ये मैंने ली है जायफल। ये इस तरह का होता है, सुपारी की तरह दिखता है, लेकिन ये काफ़ी खुशबूदार और फ्लेवरफुल मसाला होता है। तो इसको भी हम हमारी चाय में इस्तेमाल करेंगे क्योंकि इसके अंदर भी काफ़ी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि पेट के लिए, गले के लिए, जॉइंट पेन के लिए, वायरल इन्फेक्शन से बचने के लिए काफ़ी अच्छा रहता है और Energy को बूस्ट करता है। तो बस थोड़ा सा जायफल को हम इस तरह से घिस कर इसमें लेंगे, ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो चाय आपको पीने में कड़वी लगेगी। और अब इन मसालों के बाद इसमें हम डालेंगे अदरक। तो ये मैंने आधे इंच का अदरक क्रश करके लिया है। फ्रेश अदरक का हम इस्तेमाल करेंगे इस वाली चाय में। अदरक तो हमारे किचन में रखा हुआ सेहत का वो खजाना है जो कि बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए काफ़ी हेल्दी है, बीमारियों को दूर भगा सकता है और एकाएक तुरंत ही आपको खांसी से राहत दिला सकता है। अब इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसे एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे ताकि इन सभी चीज़ों का अर्क हमारी चाय में अच्छे से आ जाएगा। फिर इसके बाद हम इसमें वो चीज़ डालेंगे जो कि काफ़ी बदनाम है। आपने कईयों को ये कहते हुए सुना होगा कि चाय पीना बंद करो, चाय पीना अच्छा नहीं होता है, लेकिन चाय पीने के भी कई सारे फ़ायदे होते हैं क्योंकि ये स्ट्रेस को कम करके Energy और इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकती है। लेकिन अगर ज़रूरत से ज़्यादा अगर आप लेंगे तो कोई भी चीज़ हो, चाहे वो डॉक्टर की दवाई हो, अगर लिमिट से ज़्यादा लेंगे तो नुकसान ही करेगी। तो यहाँ पर हम इसको लिमिट में इस्तेमाल करेंगे। मैंने इसमें ये दो चम्मच भर के चाय पत्ती डाली है। कोई भी चाय पत्ती जो आप घर में रेगुलर इस्तेमाल करते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं, बस मसाले वाली चाय पत्ती ना हो क्योंकि हम इसको मसालों के साथ बना रहे हैं, इसीलिए प्लेन वाली चाय पत्ती डालकर हम इस चाय को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करेंगे।
अब मैं इस चाय को ख़ास सर्दियों के लिए बना रही हूँ तो चीनी का इस्तेमाल तो मैं बिल्कुल नहीं करूँगी। चीनी की जगह पर इसमें मैं गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ के मैंने छोटे टुकड़े कर लिए हैं और तकरीबन दो टेबल स्पून गुड़ मैंने इसमें डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें गुड़ को डाल सकते हैं या फिर आपको चीनी से प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं। और अगर आपको इसे शुगर फ्री बनाना है तो शुगर फ्री सब्सटीट्यूट आप इसमें डालकर इसको डायबिटिक पेशेंट के लिए भी बना सकते हैं। तो अब बस इसको हम दो मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे। दूसरी तरफ हम दूध को बॉईल कर लेंगे क्योंकि हमने हमारी चाय में अदरक और गुड़ दोनों का इस्तेमाल किया है तो दूध फट ना जाए, उसके लिए हम दूध को अलग से पहले बॉईल कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी मसाला गुड़ चाय का कहवा बहुत अच्छे से पक चुका है। एक तो इसमें से मसालों की, सौंफ की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, वहीं चाय पत्ती का भी इसमें बहुत अच्छा कलर आ चुका है। तो अब हम इसमें गर्म किया हुआ उबला हुआ दूध डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो कप पानी में दो कप गर्म किया हुआ दूध ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अगर ज़्यादा दूध वाली चाय पसंद करते हैं तो ज़्यादा दूध डाल सकते हैं और या फिर कम दूध भी आप डाल सकते हैं। अब हमें इसे पकाना नहीं है, हम बस इसको अच्छे से मिला लेंगे और तुरंत गैस बंद करके हमारी इस गर्मा गर्म मसालेदार गुड़ वाली चाय को सर्व करेंगे। तो ये हमारी सर्दियों की स्पेशल सौ फ़ायदों से भरी हुई Tasty Tasty चाय गर्मा गर्म बनकर तैयार है। अब मैं आपको इसे बनाने का और भी आसान तरीका बताती हूँ। तो इसके लिए हम एक पैन में तकरीबन 10 से 12 छोटी वाली हरी इलायची डालेंगे, दो छोटे दालचीनी के टुकड़े डालेंगे। इसके साथ साथ हम इसमें दो बड़े तेज पत्ते डालेंगे, ये देखिए इस तरह से। फिर one and half table spoon भर के हम इसमें सौंफ डालेंगे। और साथ ही साथ मैंने पहले वाली चाय में जो मुलेठी का इस्तेमाल किया था उसकी जगह पर मैं इसमें ये इस तरह के स्टार अनीस का यानी कि चक्रफूल का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये भी विटामिन मिनरल से भरपूर होता है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और ये मसाला दिल दिमाग दोनों के लिए अच्छा होता है। इसके बाद इसमें ये दो बड़ी वाली काली इलायची हम डालेंगे। फिर हम इसमें 12 से 15 ये काली मिर्च के दाने डालेंगे। क्वांटिटी मैं आपको जितनी बता रही हूँ आपको उतनी ही लेनी है। इसके बाद मैंने ये पाँच से छः फूल वाले लौंग लिए हैं, ये भी हम इन मसालों के साथ डाल देंगे और धीमी धीमी आंच पर हम इन मसालों को थोड़ा सा भून लेंगे। हमें इनको बहुत ज़्यादा कलर आने तक रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का सा इन्हें गर्म कर लेंगे। अब इन मसालों को ठंडा करके हम मिक्सी के जार में भर लेंगे और इसमें एक चीज़ और शामिल करेंगे जो कि है ड्राई जिंजर पाउडर यानी कि सौंठ का पाउडर। ये मैंने एक टेबल स्पून सौंठ का पाउडर इसमें डाला है और अब बस हम इन मसालों को दरदरा सा पीस कर पाउडर बना लेंगे। तो अब ये देखिए, ये हमारा एकदम खुशबूदार चाय का मसाला बनकर तैयार है। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के स्टोर कर सकते हैं और जब भी चाय बनानी हो चुटकी दो चुटकी ये मसाला डालकर अपनी चाय को तैयार कर सकते हैं। लेकिन ये मसाला आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर नहीं रखना है क्योंकि फिर इसकी खुशबू कम हो जाएगी। हम इसको तकरीबन आठ से दस दिनों के लिए ही बनाकर स्टोर करेंगे।
अब आप इस मसाले से चाय कैसे बनाएंगे वो भी देख लेते हैं। तो अब फिर से आपको चाय के लिए पानी गर्म करना है, इसमें चाय पत्ती डालनी है। जितनी कड़क चाय आप पीते हैं उतनी कम या ज़्यादा चाय पत्ती आप डाल सकते हैं। मिठास के लिए चीनी का, गुड़ का या फिर शुगर फ्री का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर इसमें दूध डालकर चाय को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। और फिर इसके बाद हम हमारी चाय का मसाला इसमें डालेंगे। तो एक कप चाय के लिए दो चुटकी ये चाय का मसाला काफ़ी है। बाकी आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें ये मसाला थोड़ा कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और बस इसको मिलाकर एक अच्छा सा उबाल और ले लेंगे और फिर इस गर्मा गर्म Masala chai को हम सर्व करेंगे। जितने भी मसाले हमने यूज़ किए हैं वो सभी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर हैं, जो कि शरीर की बीमारियों से लड़ने की ताकत बढ़ाते हैं और वहीं इनकी तासीर गर्म होती है तो सर्दियों में ये शरीर को ठंड से बचाते हैं। लेकिन ये चाय आपको एक दिन में सिर्फ एक या दो कप ही पीना है, इससे ज़्यादा नहीं, तभी आपको इसके सौ के सौ फायदे पूरे मिलेंगे। तो बस अब आप भी इस तरह से ये मसाला गुड़ चाय को बनाइए, बिस्किट या रस्क के साथ इसके मज़े उठाइए। सुबह या शाम की चाय के तौर पर इसके लुत्फ उठाए और अपनी और अपने पूरे परिवार की सेहत बढ़ाए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और इसे सभी के साथ शेयर करें और हमारे चैनल ईट यमीशियस को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की रेसिपीज़ मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this special गर्मा गर्म chai and thanks for watching Eat Yammiecious.